अपनी अपनी जगह भी खाड़े ऑज़ जाएंगे फिव जाएंगे लड़े सिती पायब आगे मैंनिंग स्ट्रेच दिपफूररों के सबादना से एका मॉर्णिंग इस प्राका से प्र Haut रख द्रेगे । यह इध हैंगे साथ, आठ, नौ, दस, लेवन, ट्वेज़, तर्टीन, फॉर्टीन, फिफ्टीन, सिक्स्टीन, सेवन्टीन, इट्टीन, नाइट्टीन, सुल्टीन, अब क्या करेंगे, हाथों में इसको काराज देखांदों की समान तर रिशा में रखेंगे हम उटे चत की तरफ, फिरसे ब आपड को में आरे के शोल्डर से, वान, तू, त्रीन, वाओ मैं तरह के चांब, पांच, छें, सेवन, इट, नाइन, तेन, लेवन, त्वेल, वर्यूर्टीन, फोल्टीन, सिक्स्टीन, जैरिवा समाई, 17, 18, कि नाइटी ट्वेंटी बहुत अच्या क्या गरता है मातों की उखलिया ले उसको अपने कॉरर बोर्ड यहां पर कॉरर बोर्ड है गर्दन की दर लगाए दबाए उसको दर और फिर गर्दन को दिए पीछे स्ट्रेच कर लें ज्यादा से ज्यादा है मातों की उखलियों से खॉर और नीचे दबा रहे हैं और गर्दन जादा से ज्यादा पीछे की तरफ स्ट्रेच की हुई है इसी वहस्ता में तोई लुटना है और अप्ज़र करना है कैसी घर्दन किस नायों में खीचा और दराव आता है इसको मैसूस करना है तो अब तो सर अवी गर्दन भी तुरा oppose अब हातो का दबाओ सप्रें और सर का अबाऊ हँसे जाओं धूर्मा spr läh है विरुत्निशा में मिनें है विजले बाग में अब दीरे से गर्दन को लेफ की तरफ करना है और गर्दन को थोड़ा आगे की तरफ जुकाना है और फिसे वही हाथों का दबाव सर पे करें सर का दबाव हाथों की अब यहीं सैठा कि अब यहीं को राइट साइड दिल्फ तोड़ने और फिर तुमागे चुकाना है और हाथों का दबाव सर पे सर का दबाव हाथों के उपर मौन का प्यास रखें, मौन अब धीरे जोसको रिलेक्स कर लें अब क्या करना है? अधीर पट्रिया करनी है राइट आपका पंजा सर के लेट से रखें इस प्रकाब से और फिर गर्दर को दीर भी राइट की लोग दिखाने जैसे आपका धाइना कंदा लेट आपका लेट कंदेको लगे यह उस दिशान में जाये क्या चान्थ यादा गट्रक लेट साइट जो स्लेशिक आता है, उसका भूबाने कि किसी स्थिति में जोजे रुपता है और गर्द है नहीं को मैंसूस करना है लेफ्टन को देड हैरेगे राइट साइड से करेंया सब करेंगा है सब्सक्राइब पीए शुकायेत कि राइट साइड में टिंड हृँ ह्वस्था में और अर्थ जो रेना है इस परकार से बैंकों पर गर्दन के स्थाइब में तरव आता है अब दीरे से रिलाइफ कर लें हम जागना है लाइफ का पंजा सीट की ओपर रखें इस परकार से अब दीरे दीर के अगर आपको एल्बोस भी सिना रखते होगे पीछे की तरफ खीचें और चाथी प्रागे क वुख से दोड़ेगा सरवाइब कर लंबा स्पॉंड्योस इस बैक यूद्या रिखते है नहीं है अगली पर्टिया करेंगे लेफ नाप के पचे से राइट अपलए इस रकार से लेफ नापके पचे से राइट अपने को पख़ड़े उसको निचे की तरफ लग कीजिए कि आपका दाइना कंदा नीचे आजाए अब गर्दन को तुरह लेफ की परफ मोड़ना है और आगी की परफ तुरह जुकाना है इस प्रकार से अवस्ता होनी चाहिए बाएं आपके हथेली से आपने दाइन कंदा नीचे आ गया है और तुरह आगी की तिरफ जुका है राइट साइट गर्दन के ओपर कैसे तुना आता है उसको मैसुस करें अब रिलेस्ट हो जाएं अब यहीं करिए दुस्साइट से करनी है राइट हाथ के पंचे से लेफ दो करें इसको नीचे की तरफ खीचे यह से बाया कंदा नीचे आजाए और कर दन को राइट तरफ और कर दन को आगी जुका है राइट तरफ इससी अवस्ता में आपके जुद्धे रुखेंगे पेशे नीचे जित्मा तरफ जित्मा के इस सब्सक्राइट कर पीछे चिन पे रखें थोड़ी पे रखें अब दीरे से का करना है चाहिए तो राइट हाल अपने कमर पे रख सकते हैं अब दीरे से गरदर और थोड़ी को पीछे की तरफ स्टेश करने चिन टग इसी हवस्ता में 20 सेकंड चे 20 सेकंड रुपना है माहें हाथ के तरजनी को लगा कर रखता है अपने चिन के ऊपर और दीरे से इसको पीछे की तरफ स्टेश किया है और रिलाइक्स हो जाए इन आवर्दन करने चिन करके बहुत उप्योगी सर्वाइकल स्वांडेलोसिस के लिए हाथ कमर पर रखें दूसरे आवर्दन के लिए त्यार हो जाएं दीरे से चिन और घर्दन को स्टाइब को खिचाव घरते होगे पीछे की तरफ लेकिदा है और उसी स्थिति में रुपना है स्थिर अब दीरे से रिलाइक्स हो जाए है थोड़े देर विश्रान भी दो और दोनों के बीच में इसा और अंतिमा वर्दन कर सब्सक्राइब करते होए पीछे की तरफ खीचने है और उसी स्थिति में रुपना है और रिलाक्स हो जाए अंतिम्प्रफिया करेंगी मौनिंग स्टेचस की हाथों को इस प्रकावासे 90 डिगरी पर रखें आप शोल्डर लेवल में हो कोई इवे 90 डिगरी में बुड़े ह हों अधों के बन्याइस सामय से कर रहे हैं अब दीवी त